गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका unique education के ऑनलाइन चैनल पर। आज के वीडियो में हम जो यूपी पुलिस जेल वार्डन का पेपर होने वाला है उसके बारे में, सिलेबस के बारे में कुछ डिस्कस कर लेते हैं। कुछ बच्चों ने इसका फॉर्म डाला है, उनको सिलेबस के बारे में अच्छे से जानकारी नहीं है, कहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं। दूसरी बात, आपको अगर सिलेबस के बारे में अच्छे से जानकारी नहीं है तो आप पेपर बहुत अच्छा नहीं दे सकते, इसलिए आपको सिलेबस की जानकारी, आप जिसकी भी तैयारी करते हो उसकी सिलेबस की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए थोड़ा देख लेते हैं इसके सिलेबस में क्या है। जो जेल वार्डन का 2020 वाला पेपर होने वाला है, इसमें सिलेबस में क्या क्या है। तो मुख्य रूप से इसमें चार सब्जेक्ट शामिल किए गए हैं और जो चार सब्जेक्ट हैं वो जनरल हिंदी है, जनरल नॉलेज है, numerical and mental ability test है और एप्टीट्यूड इंटेलिजेंस या फिर रीजनिंग जिसे बोलते हैं, इससे है। तो चलिए इसमें थोड़ा सा अंदर से देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो इसमें अगर जो सामान्य ज्ञान वाला पोर्शन है जिसे बोलते हैं जनरल नॉलेज, जनरल नॉलेज में सामान्य विज्ञान, सामान्य विज्ञान में आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, तीनों से क्वेश्चन आएंगे। लेकिन आपको बता दें कि जहाँ से ज़्यादा आ सकता है वो है बायोलॉजी और फिजिक्स। बायोलॉजी और फिजिक्स से ज़्यादा क्वेश्चन आ सकते हैं। तो आप सामान्य ज्ञान कोई भी बुक रखे हो तो उसमें बायोलॉजी का जो लास्ट टॉपिक है उसमें आप देखेंगे कि विभिन्न रोग होंगे, विभिन्न रोग होंगे और उस रोग, वह रोग किससे होता है, वायरस से होता है कि जीवाणु बैक्टीरिया से होता है, कि फंगस से होता है, किससे होता है, ये आप खास करके देखेंगे। और आप फिजिक्स वाला चैप्टर जब खोलेंगे तो आप खास करके प्रकाश, प्रकाश चैप्टर अच्छे से पढ़ के जाएंगे, कौन सा लेंस कहाँ पर उपयोग होता है, निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, ये सब चीज़ें। और बायोलॉजी वाले पार्ट में आप विटामिन्स, कौन से विटामिन से कौन सा रोग होता है, कौन से विटामिन कमी से, ये सब आप बायोलॉजी में देख के जाएंगे। केमिस्ट्री में खासकर सूत्र याद कर ले, कर लेने का है, जो तत्व हैं जैसे sodium chloride, sodium bio, bicarbonate, इन सब का, तो यहाँ से ये सामान्य विज्ञान के अंतर्गत हो जाएंगे। भारतीय इतिहास, भारतीय इतिहास की अगर बात करें तो भारतीय इतिहास में आपको इतिहास को भी तीन पार्टों में बांटा गया है, आप जानते हो। इतिहास के जो तीन पार्ट हैं इनको भी थोड़ा देख लीजिए। एक है प्राचीन इतिहास, एक है मध्यकालीन इतिहास और एक है आधुनिक इतिहास। तो आप सबसे ज़्यादा फोकस करोगे आधुनिक इतिहास में। सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान जो ज्ञान की बुक होगी आपके पास, लूसेंट की होगी या फिर किसी और की भी हो, तो आप आधुनिक इतिहास अच्छे से पढ़ेंगे। उसके बाद आप प्राचीन इतिहास देखेंगे, खासकर वेद साहित्य, कौन सी पुस्तकें लिखी गई थी, और उसके बाद मौर्य समाज और गुप्त साम्राज्य को भी अच्छे से पढ़ेंगे। उसके बाद मध्यकालीन इतिहास के बारे में आप अच्छे से पढ़ेंगे। आगे देखते हैं, आगे अगर आप बात करें संविधान, तो संविधान में आपको खास करके जो देखना है वो अनुसूचियां देख लेना है, और खासकर मूल अधिकार, मूल अधिकार, mul kartavya, राज्य के नीति निदेशक तत्व और प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय और मुख्यमंत्री, केंद्रीय विधायिका और राज्य की विधायिका, इनके बारे में आपको पढ़ के जाना है। यहाँ से क्वेश्चन संविधान में आ सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और अगला है भारतीय अर्थव्यवस्था। अर्थव्यवस्था मतलब किसके उत्पादन में भारत प्रथम स्थान पे है या फिर किस चीज़ के उत्पादन में भारत किस स्थान पर है। और इसके साथ साथ ये भी कि भारत उत्तर प्रदेश का, क्योंकि यूपी पुलिस है, यूपी पुलिस जेल वार्डन का है, तो यूपी से भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला किसके उत्पादन में किस स्थान पे है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। और अगर ये सब नौ-, जानकारी आपके पास नहीं उपलब्ध है तो इसी चैनल के आप प्लेलिस्ट में चले जाइएगा, भारत आर्थिकी करके कुछ वीडियो अपलोड किए गए हैं जिसमें पत-, जिसमें ये लिखा गया है कि भारत किसके उत्पादन में प्रथम स्थान पे है और उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला किसके उत्पादन में प्रथम स्थान पे है। तो यहाँ पर सभी जानकारी आपको मिल जाएगी। और दूसरा यहाँ पर भारतीय कृषि भी इसी के अंतर्गत आ जाएगा, किसका उत्पादन कौन कर रहा है। तो ये दोनों टॉपिक कंप्लीट हो जाएंगे। भारत आर्थिकी करके एक वीडियो आपको मिल जाएगा इसी चैनल के प्लेलिस्ट में, तो आप इसको इतना तैयार कर लेंगे। और आगे वाणिज्य और व्यापार, तो उसी आर्थिकी के अंतर्गत ही आ जाएगा। आबादी मतलब जनगणना, तो जनगणना 2011 वाली ही है। तो इसी वीडियो, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में आपको भारत की जनगणना और उत्तर प्रदेश की जनगणना दोनों का वीडियो अपलोड किया गया है, आप जाकर पढ़ सकते हैं। और यहाँ से जो क्वेश्चन आएंगे आप गल, मतलब आपसे गलत नहीं होंगे। पर्यावरण और शहरीकरण, पर्यावरण और शहरीकरण से संबंधित मतलब कि वनीकरण भी है इसी में, वन कितना है, तो अभी नया वन रिपोर्ट आया है तो उससे, उससे संबंधित जो क्वेश्चंस हैं तो इसी चैनल की प्लेलिस्ट में आप मिल जाएगा, वो भी आपको, आप एक बार देख लीजिएगा। भारत का भूगोल, तो भूगोल में भी आपको नदियाँ, झील और विश्व भूगोल के अंतर्गत, अ, एशिया महाद्वीप के जो देश हैं उनकी राजधानियाँ और राजधानियाँ, मुद्रा, ये सब आपको पता होना चाहिए। तो भूगोल के अंतर्गत ये आएंगे, नदियाँ, झील और जो विभिन्न राष्ट्रीय उद्यान हैं इनसे भी क्वेश्चन आते हैं, तो ये आपको भूगोल के अंतर्गत ये सब पता होना चाहिए। और जम्मू कश्मीर को भी राज्य, अ, केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है, तो जम्मू कश्मीर के बारे में विशेष आपको जानकारी थोड़ी सी होनी चाहिए, तो अच्छे से थोड़ा जम्मू कश्मीर को भी आप देख लेंगे। और आगे देखते हैं प्राकृतिक संसाधन, तो प्राकृतिक संसाधन भी भूगोल के अंतर्गत ही आ जाता है, तो वो सब उसी में आएगा। प्राकृतिक संसाधन में एक चीज़ और आप देख सकते हैं, जैसे कोयला हुआ, पेट्रोलियम हुआ, तो ये सब इसी के अंतर्गत आते हैं। तो आप ये पढ़ लेंगे कोयला उत्पादन में भारत का कौन सा राज्य किस स्थान पर है, पेट्रोलियम उत्पादन में कौन सा राज्य किस स्थान पर है, तो ये सब आपको इसी वीडियो के प्लेलिस्ट में सब चीज़ें उपलब्ध हैं। अगर आपको अलग से कहीं नहीं मिल रहा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर इनको खोज कर देख सकते हैं। वीडियो एक दो बार देख लेंगे तो इनसे भी जो क्वेश्चन आएंगे आपसे गलत नहीं होंगे, आप ध्यान से देख लीजिएगा। राजस्व, वही भारत के आय कहाँ से होता है, तो ये सब करंट अफेयर के मुद्दे हैं, एक बार ध्यान से देख लेंगे तो गलती नहीं होगी।
पुलिस और सामान्य शासन प्रशासन प्रणाली, यहाँ से क्वेश्चन आते नहीं, केवल ये दे देता है। उत्तर प्रदेश मानवाधिकार सुरक्षा एवं आतंकवाद, यहाँ से भी क्वेश्चन आपको नहीं मिलेंगे, केवल ये दिया है ऐसे ही, लेकिन थोड़ी सी जानकारी आपको होनी चाहिए। तो ये आप समाचार पत्र पढ़ के इसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा भी समाचार पत्र पढ़ते होंगे तो यहाँ से गलतियाँ नहीं होंगी। भारत और अंतर्राष्ट्रीय संबंध, मतलब भारत ने किस देश से क्या समझौते किए हैं हाल ही में, क्योंकि करंट के मुद्दे में आ जाते हैं। जैसे भी राफेल समझौता हुआ, राफेल विमान आया, कुल छत्तीस विमानों का आंकड़ा था, कितना आया, और भारत ने नेपाल के साथ, श्रीलंका के साथ या फिर भूटान के साथ, बांग्लादेश के साथ हाल ही में कोई समझौता किया हो, तो ये सब करंट के मुद्दे हैं। यहाँ लिखा है ना करंट अफेयर, तो एक मिनट आपको दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ लिखा है राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संगठन। संगठन में आप जैसे यूएनओ हुआ, यूएनओ अंतर्राष्ट्रीय, और आईएमएफ हुआ, विश्व बैंक हुआ, और गुटनिरपेक्ष आंदोलन की संस्थापक ये स्थापना, ऐसे बहुत सारे एससीओ हुआ, शंघाई सहयोग संगठन हुआ। तो ये सब जो विभिन्न संगठन हैं, आपको सामान्य विज्ञान की जो बुक हो, चाहे यूनिक की हो, चाहे लूसेंट की हो, लास्ट में विभिन्न संगठन के बारे में दिया है। जैसे अंतर्राष्ट्रीय लेबर संगठन, विश्व स्वास्थ्य संगठन। विश्व स्वास्थ्य संगठन तो जरूर पढ़िएगा, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से साल भर चर्चा में रहा यह संगठन। तो आपको एक लिस्ट में पीछे सामान्य ज्ञान की बुक में पीछे सब मिल जाएगा, एक लिस्ट में पूरा इनका नाम, मुख्यालय और स्थापना सब दिया हुआ है। तो आप एक बार अच्छे से देख लेंगे तो यहाँ से क्वेश्चन जो आएगा गलत नहीं होगा। और साइबर अपराध मतलब कि कम, जो कंप्यूटर संबंधित जो अपराध होते हैं, कमोडिटी सेवा, वस्तुओं के लेन देन, सर्विस टैक्स के बारे में है, तो ये सब जनरल क्वेश्चन है, यहाँ से आपसे गलती नहीं होगी। आगे देखते हैं, यहाँ पर देखो हमने आपको शुरू में बताया था देश, राजधानी, मुद्राएं। आपको खासकर एशिया के तो देश, एशिया के में जो देश है लगभग उनचास देश, उनकी राजधानी और उनकी मुद्राएं ये आपको पता होनी चाहिए। महत्वपूर्ण दिन मतलब कि पूछ लिया जाता है, एक जनवरी को, दो जनवरी को, पाँच, अठारह मार्च को, बाईस अप्रैल को, बाईस जनवरी को, बाईस मई को, ऐसे ही मतलब दिसंबर से तो जनवरी से लेकर दिसंबर तक जो महत्वपूर्ण दिवस हैं, सोलह सितंबर को, तो ऐसे कौन से दिवस कब मनाए जाते हैं, तो महत्वपूर्ण दिवस आपको पता होने चाहिए। तो खासकर आपको तो पता नहीं पूरे साल भर में कौन से दिवस आपको पढ़ना है। तो एक बात ध्यान रखिएगा, दिसंबर में लगभग पाँच दिसंबर को शायद पेपर निर्धारित किया गया है, तो दिसंबर से चार पाँच महीना पहले और दिसंबर के चार पाँच महीना आगे के बीच, चार नहीं तो कम से कम तीन महीना पहले तक और तीन महीना आगे तक के जो महत्वपूर्ण दिवस हैं आप उनको देख लीजिए। मतलब जब पेपर होने वाला है उसके पहले दो तीन महीना और दो तीन महीना बाद के जो महत्वपूर्ण दिवस है आप उनको देख लेंगे तो यहाँ से क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। और भी कुछ चीज़ें हैं जैसे अनुसंधान और खोज, तो ये आपको फिजिक्स में मिल जाएगा किसने किसकी खोज किया था, और ये किताबें और उनके लेखक, तो पुरानी किताबें और करंट अफेयर की भी जो किताबें होंगी इनसे भी क्वेश्चन आएंगे। और पुरानी किताबें जो प्राचीन काल में किताबें लिखी गई हैं और जो मुग़ल काल में लिखी गई या फिर आधुनिक में जैसे बाल गंगाधर तिलक ने, महात्मा गांधी ने, जवाहरलाल नेहरू ने कौन-कौन सी पुस्तकें लिखी हैं, तो ये सब आप जब इतिहास का चैप्टर खोलेंगे तो वहाँ पर पत्र पत्रिकाएँ और पुस्तक के बारे में दिया है, तो एक बार उनको भी आप अच्छे से देख लीजिएगा। तो यहाँ से क्वेश्चन आपसे गलत नहीं होंगे, तो एक बार अच्छे से देख लेंगे तो गलती नहीं होगी। तो ये तो हो गया सामान्य ज्ञान। सामान्य हिंदी में आए, हिंदी से कहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं, थोड़ा सा इसको भी आप देख लीजिए। हिंदी से जो क्वेश्चन आ सकते हैं, पैसेज से सवाल और जवाब, मतलब एक पैसेज आएगा, एक बड़ा सा पैसेज लिखा हुआ आएगा, आप उस पैसेज को पढ़ोगे, उसके बाद उससे क्वेश्चंस रहेंगे, दो तीन चार क्वेश्चन जो भी रहे, तो आप उन क्वेश्चनों का आंसर उस पैसेज में पढ़कर ढूंढोगे। मतलब एक कहानी के टाइप में एक पैसेज रहेगा, आप उस पैसेज को पढ़ोगे, उसके बाद यहाँ जो क्वेश्चन रहेंगे क्वेश्चन पढ़ोगे, उसका आंसर उसमें ढूंढोगे, यहाँ से क्वेश्चन आएगा। दूसरा, पैसेज का शीर्षक, मतलब ये पूछेगा कि इस पैसेज का शीर्षक क्या हो सकता है। तीसरा, पत्र लेखन, अगर आप पत्र लिखते हो तो शुरू में क्या लिखा जाता है, उसके नीचे क्या लिखा जाता है, दाहिनी तरफ क्या लिखा जाता है, बाएं, ला, पूरे लास्ट में क्या लिखा जाता है, डेट कहाँ लिखा जाता है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं पत्रों में। तो पत्रों में कहाँ पर क्या लिखा जाता है ये तो आपको जानकारी होगी, नहीं होगी तो आप बताना, एक वीडियो में आपको बता दिया जाएगा। तो पत्र से जो क्वेश्चन आएंगे हो जाएगा। शब्द ज्ञान, शब्दों के बारे में आ सकता है कि इसका अर्थ क्या होता है, शब्दों का प्रयोग, मतलब ऐसे दिया रहेगा, एक शब्द दिया रहेगा, एक वाक्य दिया रहेगा, बीच में खाली स्थान रहेगा, पूछेगा कि यहाँ पर क्या भरा जा सकता है, तो कौन सा शब्द प्रयोग करेंगे। ये तो आप पढ़े होंगे हिंदी में, जनरल चीज़ें हैं। विलोम शब्द, आपको शब्द विलोम आना चाहिए, विलोम शब्द तो आप बचपन से पढ़ते आए होंगे। पर्याय मतलब पर्यायवाची, आपको पर्यायवाची भी आनी चाहिए, जनरल है, आना चाहिए, सिंपल सा भी होता है ये सब, तो ये आपको पता होनी चाहिए। आगे देख लेते हैं और क्या क्या आ सकता है। तो एक शब्द पदार्थ मतलब अनेक वाक्यों के लिए एक वाक्य आप पढ़े होंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। वाक्य सुधार मतलब वाक्य लिखा रहेगा, उसमें कहीं गलती रहेगी, आपको गलती पकड़ना है। मुहावरे और वाक्यांश, मुहावरा तो आप जानते हो, तो मुहावरे से भी क्वेश्चन आते हैं, तो मुहावरा आपको पढ़ के जाना है। तो ये हिंदी के पार्ट हुए। संख्यात्मक और मानसिक क्षमता परीक्षण, ये मतलब कि मैथ का पार्ट से क्या आएगा ये देख लेते हैं। आपको संख्या पद्धति, संख्या प्रणाली आप पढ़े होंगे मैथ में, तो वहाँ से क्वेश्चन आएंगे। सरलीकरण से क्वेश्चन आएंगे, सरलीकरण आप पढ़े होंगे, जो आप पढ़े होंगे पहले भाग देते हैं, फिर गुणा करते हैं, उसके बाद जोड़ करते हैं, फिर घटाना करते हैं, भाग गुणा जोड़ घटाना, तो ये जो सरलीकरण का नियम है ये आपको आना चाहिए। दशमलव अंश, भिन्न को दशमलव में बदलना, दशमलव को भिन्न में बदलना, ये सब। H C F L C F मतलब ल स म स से क्वेश्चन आएंगे। अनुपात और समानुपात, अनुपात चैप्टर होता है एक, अनुपात से भी क्वेश्चन आएंगे। प्रतिशत, प्रतिशत से भी क्वेश्चन आएंगे। लाभ हानि से क्वेश्चन आएंगे। छूट मतलब बट्टा से जो होता है उससे क्वेश्चन आएंगे। और अगला यहाँ पर साधारण ब्याज या फिर चक्रवृद्धि ब्याज से भी क्वेश्चन आएंगे। आगे देखते हैं, साझेदारी, साझेदारी चैप्टर भी आप पढ़े होंगे, उससे क्वेश्चन आएंगे। कार्य समय आप पढ़े होंगे, इससे क्वेश्चन आएंगे। दूरी से भी क्वेश्चन आएंगे, चाल समय दूरी। और ये तालिका ग्राफ जिसे पाई चार्ट बोलते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन आएंगे। पाई चार्ट आप देखे होंगे, ऐसे दिया रहता है, इसमें ऐसे बांटा रहता है विभिन्न भागों में, और ये 25 अंश, 30 अंश, ये चीनी वाला, ये दाल वाला, ऐसे क्वेश्चन आते हैं, आप देखे होंगे। तो ये तालिका ग्राफ का उपयोग करके जो क्वेश्चन आते हैं, यहाँ से क्वेश्चन आएंगे। और क्षेत्रमिति, क्षेत्रमिति में आता है मेंसुरेशन जिसे बोलते हैं, इसमें, अ, आयत, वर्ग, चतुर्भुज, त्रिभुज, तो ये सब क्षेत्रफल से जो क्वेश्चन आते हैं तो क्षेत्रमिति के अंतर्गत ये भी आपको आना चाहिए। और मानसिक क्षमता परीक्षण में तार्किक चित्र, यहाँ पर जो रीजनिंग के पार्ट में आएगा कि आपको चित्र दिया रहेगा, चित्रों में अंतर ढूंढना होगा। प्रतीक संबंध व्याख्या, प्रतीक वाला क्वेश्चन होगा, ऐसे एट द रेट दिया रहेगा, कॉपीराइट दिया रहेगा, ओम के नियम, मतलब प्रतीकों, प्रतीकों से क्वेश्चन रहता है, प्रतीक चिन्ह वाला, मतलब आप पढ़े होंगे रीजनिंग में। और ये कोडिफिकेशन मतलब कोडिंग डिकोडिंग कि ए बी सी डी करके दिया रहेगा, आपको उनको कोड करना होता है, तो ए का एक होता है, बी का दो, सी का तीन, तो कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन आता है। धारणा परीक्षण कोडिंग डिकोडिंग के अंतर्गत ही आता है। शब्द गठन परीक्षण आप इसको देखे होंगे, शब्द गठन परीक्षण मतलब कि शब्द, पहला शब्द जैसे लिखा है कि बी सी डी ए अनुपात ए डी ए बी सी, तो सी ए एम सी ए एम एन अनुपात क्या होगा, तो ये एक प्रकार से शब्द गठन कैसे होगा, तो ये सब आप पढ़ के आए हो रीजनिंग में, तो वहाँ से क्वेश्चन है। और पत्र और श्रृंखला, संख्या श्रृंखला, संख्या श्रृंखला मतलब कि दो तीन, दो तीन चार डॉट डॉट आगे क्या होगा, तो संख्या श्रृंखला होता है, तो पूछता है कि आगे क्या होगा। शब्द और वर्णमाला सादृश्यता, सादृश्यता परीक्षण में भी शब्दों का A B C dot dot आगे क्या होगा, तो ऐसे ही जिस क्रम से बढ़ते घटते होंगे उस क्रम से आपको पहचानना होगा और आंसर लगाना होगा। तो रीजनिंग के अंतर्गत ये आता है। आगे देख लेते हैं, तो दिशा बोध, दिशा परीक्षण आप पढ़े होंगे, डेकर और तर्क बल, आप तर्क लगाकर आंसर दीजिए। जैसे दिया रहेगा तीन अनुपाते नौ, तो सात अनुपाते क्या होगा, तो उनचास होगा। तो ये आपके तर्क पर आता है, आपको ये पता होना चाहिए। आगे है सादृश्यता परीक्षण, मतलब वही है शब्दों की श्रृंखला में आगे क्या होगा। प्रसार खोलना, ये पासा से क्वेश्चन है, पासा आप पढ़े होंगे। श्रृंखला समापन, श्रृंखला एक क्रम से श्रृंखला बढ़ती रहेगी, अगला संख्या क्या होगा, ये कोडिंग डिकोडिंग आप पढ़े होंगे। दिशा संवेदन मतलब दिशा परीक्षण, खून का रिश्ता मतलब ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन आएंगे। वर्णमाला आधारित समस्याएं, ये भी शब्दों से संरचनाएं हैं। समय अनुक्रम परीक्षण मतलब कि घड़ी से भी क्वेश्चन आएंगे। वेन आरेख, वेन आरेख तो आप पढ़े होंगे, कुछ ए बी हैं कुछ बी ए हैं, तो ये वेन आरेख से क्वेश्चन है। गणितीय क्षमता परीक्षण, क्रम व्यवस्था मतलब बैठकी व्यवस्था से भी क्वेश्चन रहेंगे। तो ये आप सबको आना चाहिए, सरल भी हैं।
ये तो हो गया सिलेबस, थोड़ा देख लेते हैं और। यूपी पुलिस जेल वार्डन परीक्षा एक उद्देश्य आधारित परीक्षा, लिखित परीक्षा होगी और इसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा। तो थोड़ा सा देख लेते हैं, इसमें सामान्य ज्ञान, सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, संख्यात्मक और मानसिक क्षमता से मिलाकर कुल डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे, जिनका नंबर तीन सौ होगा। और जो परीक्षा तिथि है पाँच दिसंबर घोषित की गई है, अगर नहीं हटा तो पाँच दिसंबर पेपर होगा, डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे, तीन सौ नंबर का होगा, तो आपको ये पता होना चाहिए। इतनी जानकारी रहेगी तो आप अच्छे कॉन्फिडेंस से पेपर दे सकते हो। थोड़ा सा और देख लेते हैं कि ये जो परीक्षा है ये डेढ़ सौ प्रश्न होंगे, तीन सौ अंक होंगे, प्रत्येक प्रश्न दो अंकों के होंगे। और नकारात्मक अंक के संबंध में अभी तक कोई जानकारी नहीं है। हालांकि आप पेपर देने से पहले एक बार देख लीजिएगा, प्रश्न पत्रिका पे अगर लिखा रहेगा नकारात्मक तो निगेटिव मार्किंग रहेगी, नहीं तो नहीं रहेगा, तो ये भी ध्यान रखिएगा बहुत। और अगर शारीरिक परीक्षण की बात करें, मतलब कि जब आपका फिजिकल होगा तो ऊंचाई में पुरुषों के लिए जो ऊंचाई है जनरल के लिए एक सौ अड़सठ है, महिला के लिए मतलब पुरुषों के लिए ओबीसी जनरल एससी सब के लिए एक सौ अड़सठ है और महिलाओं की एक सौ बावन होनी चाहिए पुरुषों में। और जो छाती है विस्तारित मतलब कि फुलाने पर चौरासी सेमी और बिना फुलाए उन्यासी सेमी तक होनी चाहिए। और वजन, वजन जो है चालीस के जी, ये इतना होना चाहिए महिला पुरुष दोनों का, ये याद रखिएगा आप। और यहाँ पर थोड़ा सा अलग किया गया है एसटी के लिए, एसटी के लिए ऊंचाई एक सौ साठ महिला पुरुष के लिए और महिलाओं के लिए एक सौ सैंतालीस है। और छाती फुलाने पर बयासी, बिना फुलाए सतहत्तर होनी चाहिए, लेकिन वजन यहाँ पर चालीस के जी है। और दौड़ भी होगा तो दौड़ में पुरुष के लिए जो दौड़ है चार दशमलव आठ किलोमीटर है, पच्चीस मिनट में दौड़ना है। और जो महिला के लिए है दो दशमलव चार किलोमीटर है, चौदह मिनट में दौड़ना है। तो ये हुआ जेल वार्डन से संबंधित समस्त जानकारी। आपके काम की काफ़ी चीज़ें होंगी इसमें, तो अच्छे से एक बार देख लीजिएगा। और इसी के, इसी को मतलब कि जान दिमाग में रखते हुए तैयारी करेंगे तो ढेर सारे नंबर आप प्राप्त कर सकते हैं। अगला वीडियो दिल्ली पुलिस का जो पेपर होने वाला है उसके सब्जेक्ट से होगा, तो उसकी भी जानकारी आपको अगले वीडियो में दे दी जाएगी। आप पढ़ते रहिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जितने भी सब्जेक्ट हैं हमने बताए हैं उसके वीडियो वहाँ पर इसी चैनल की प्लेलिस्ट में पड़े हैं, आप एक बार अच्छे से देखकर अपने आप को तैयार कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहिए।